कमश्का दोस्तों आज हम अपने वीडियो के माथ्यम से बताने जा रहें मदुमें डाइप्टीज के कारण लक्षन और इसके लिए कुछ घरे लो पाए जिने अजमा कर आप अपनी डाइप्टीज से कुछ राहत प्राप्त कर सकते हैं आजकल की जीवन सैली में डाइप्टीज बड़ी तेजी से फैल रहा है मदुमें अत्यादिक जटिल बीमारी है आम तोर पर इसे सूगर के नाम से भी जाना जाता है मदुमें रोग होने पर कोई भी मीठी वस्तु हमारे सरीर के लिए नुकसान दायक हो जाती है इस बीमारी में रक्त में शक्रक अस्तर उच्च हो जाता है जिसकé कारण सरीर की इंसूलिन उतपादन चमता प्रभावित होती है या सरीर प्रभावी रूप से इंसूलीन का प्रयोग नहीं कर पाता है आजकल डाइपटीज रोग ब्रधों के साथ साथ युवाओं को भी प्रभावित कर रहा है भारत में डाइपटीज यानिकी मदुमय से अब तक चार करोट से भी जादा अधिक भारती है इस रोग की सिकार हो चुके है इन समश्याओं के समाधान के लिए हमें कुछ घरेलों नुसकों की मदद लेनी चाहिए जो बिना किसी साइड इफेक्ट के इस समश्याओं से लणने में मदद कर सकते हैं मदुमय होने के प्रमुक कारण इस प्रकार से है अनुवांसिक प्रभाव जिनके परिवार के बुजूर्गों को मदुमय का रोग रह चुका हो या माता पिता इस रोग से पीडित हो ऐसे में इस रोग से ग्रसित होने की संभावना अधिक होती है खान पान सही खान पान का सेवन ना करने से भी यह रोग होने के असंका रहती है खाने में कार्बोाइडरेट वेवसा वाले परदार्थों का अधिक सेवन करने से भी यह रोग हो जाता है मोटापा यदि कोई व्यक्ति अधिक मोटा है तो उसे यह रोग होने की संभावना होती है हाला कि जरूरी नहीं कि मोटापा होने के कारण सबी लोगों को यह रोग हो जाए दुबले पतले लोगों को भी यह रोग अपनी चपेट में ले सकता है इसके अलावा अधिक सोने तथा सुबह देर से उठने शाररिक श्रमना करने आधी से भी यह रोग हो जाता है मानसिक कारण इस रोग के होने का प्रमुक कारण हमारा मानसिक तनाव भी है जो लोग अधिक तनाव क्रोद, शोक, एनिद्रा, इश्यादी में रहते हैं उन्हें भी ये रोग होने की पून रूप से संभावना रहती है मधुमै के लक्षण ये रोग होने पर रोगी को भुख प्याज जादा लगती है थोड़ा सा कारे करने से सरीर को वो ठका हुआ मैसूस करता है ब्लड प्रेशर भड़ा रहता है सरीर की तवचा में रूखापन और खुजलाट का होना भी इसका कारण है आखों से सब कुछ धुंदला सा दिखाई देना जिसे ये रोग होता है ऐसे रोगी के घावासनी से नहीं बरपाते है रोगी के सरीर में सुजनाना शुरू हो जाती है मधुमै के घरे लूप आए व्याम व्याम करने से सरीर में खुन का दोरा सही रहता है और खुन में शक्कर की मात्रा भी नियंतरन में रहती है इसले रोजाना व्याम करें जिसके कारण मधुमै की विमारी से छुटकारा पाया जा सकता है फाइबर फाइबर का अधिक सेवन करने से खुन में से सूगर कम होने लगता है इसके लिए अपने आर्व में आफाइबर की मात्रा को बढ़ाएं फाइबर गेहूं ब्राउन राइज या वीट ब्रेड आदी से आधिक पाई जाती है ताजे फल और सबजियां ताजे फल और सबजियों के सेवन से सरीर स्वस्त रहता है फलो में प्राकर्टिक चीनी का मिस्ट न होता है और यह सरीर के लिए बहुत अच्छा होता है तथा सरीर को पोशन पहुचाने में भी काफी मदद करता है इसके लावाद जिंक, पोटेशियम, आईरेन का भी अच्छा मिल पाए जाता है इनमें जो मदद मै को दूर करने में मदद करते है पालक, घोभी, करेला, अर्भी लोग्यादी मदद मै में लाब दैक माने जाते हैं यह कैलोरी में कम और विटामिन С, वीटा, कैरोटिन और मैंगनेशियम में ज्यादा होती है जिसे मदद मै की समश्या कम होने लगती है दालचिनी से सरीर की सूजन को कम किया जा सकता है तथा इंसुलिन लेवल को कंट्रोल में रखा जाता है इसके लिए आप खाने, चाय या फिर गरम पानी में एक छुट की दालचिनी पाउडर मिक्स करके रोजा न पियें इसे मदुमय से छुटकार अभी प्राप्त हो सकता है सोया, डायप्टिस को कम करने के लिए सोया बहुत असर कारक मानी गई है इसमें उप्राप्द इसोफलोवन्स सूगर लेवल को कम करने में मदद करते हैं और सरीर को पोशन पहुंचाते हैं आप हम आपको बताएंगे मदुमय से बचने के कुछ अन्य उपाए रोजाना 15 से 20 वेल पत्र चबाए इससे मदुमय नियंत्रित होता है कुछ मेति के दानों को किसी स्टील के बरतन में भीगो कर रख दे आप इन भीगे हुए दानों को सेवन करें कम से कम दो से तीन बार आप इसका सेवन करेंगे तो काफी फायदा होगा रोजाना कम से कम दो किलो मीटर तक पैदल चलने की कोशिस करें आर में जोर चने का इस्तमाल अधिक करना चाहिए नियमित रुप से करेल का जूस पीने से मदुमै से छुटकार अपराप्त होता है एक चमच आव लेके जूस को एक चमच करेले के जूस में मिला कर आप दिन में दो बार सेवन करें इसे सुगर नियंत्रित रहता है आम, अंगूर और अननास आदी मिठे फलों से दूर रहें मिठा, खटा, ताजा, अनाज, चावल, आलू, तेल और मसालेदर भोजन आदी नहीं करना चाहिए भोजन में प्याज, लैसुन, कच्चा, केला और काले बेर का सेवन अधिक करें सबजियों का सेवन अधिक से अधिक करना चाहिए जैसे मेथी, तोरई, लोकी, मूली, टमाटर, गाजर, पुदीना, अध्रखादी का सेवन करना भी मदुमें में काफी लाब दैक्सिद होता है रोजाना गाईक का घी, हींग, जीरा, धनिया, सोंट, सींधा नमक, आधिक सेवन करना चाहिए इससे भी मदुमें को कम करने में मदद मिलती है ख्यारे दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें, शेर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें नमस्कार दोस्तों, जैहिंद